हे गाइस, मैं हूँ सरिता, Cook With Sari में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे besan cheese chilla। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे, उसमें एक कप बेसन डाल देंगे। मैंने ये सारा बेसन डाल दिया है। फिर हम इसमें हाफ स्पून मिर्च पाउडर डालेंगे, हाफ स्पून Haldi powder डालेंगे और Salt डालेंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। अब देखिए दोस्तों, ये अच्छे से मिल चुका है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक बैटर बनाएंगे। अगर हम सारा पानी एक साथ डाल के मिलाएंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएगी, इसलिए हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे मिलाते जाएंगे। इसका एक बस पतला सा बैटर बना के तैयार करेंगे। इसका बैटर ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए दोस्तों, इसका एक पतला बैटर बनाएंगे हम। देखिए ये पतला बैटर बनके तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी इतनी होनी चाहिए। फिर हम प्याज ले लेंगे। मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे दो प्याज लिया है, इसको भी हम काट लेंगे। इसको हम लंबे-लंबे शेप में काट लेंगे, चाहे तो आप छोटे-छोटे टुकड़े भी कर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च लिया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हो। इसे भी हम ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े में काट देंगे। हमारा प्याज और हरी मिर्च काट के तैयार है। अब चलते आगे की प्रोसेस की ओर। एक पैन ले लेंगे, इसमें हम थोड़ा ऑयल लगा लेंगे। फिर इसमें ये जो हमने बना के रखे थे बेसन की घोल, इसको बीच में डाल के अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। उसके बाद कुछ सेकंड के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। दोस्तों ये Recipe बच्चों को बहुत पसंद आएगा, इसलिए ये बना के बच्चों को ज़रूर खिलाएगा। कुछ सेकंड के बाद हम इसको पलट देंगे। ऐसे साइड से किनारे से उठा के हम इसको पलट देंगे। फिर हम दूसरा साइड भी अच्छे से सेक लेंगे। बेसन के बहुत से Recipe बना के आप सब खाए होंगे, लेकिन दोस्तों मेरी ये Recipe को ज़रूर बना के ट्राई कीजिए और ज़रूर बताएं मुझे कैसे बना है। फिर से हम इसको पलट देंगे। फिर हम बाकी क्या प्रोसेस करेंगे। सबसे पहले तो हम इसके ऊपर लगाएंगे टमाटो केचप। दोस्तों टमाटो केचप तो बच्चों को बहुत पसंद है, इसलिए अगर बच्चों के लिए बना रहे तो थोड़ा ज़्यादा लगा के उन्हें खुश कर दीजिएगा। तो देखिए मैंने इसे पूरा स्प्रेड कर लिया है, आप भी अच्छे से स्प्रेड कर दीजिएगा। फिर हम यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस लेंगे। वैसे बच्चों के लिए बना रहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, तो मैंने इसे भी अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। उसके बाद हम इसके ऊपर हरी मिर्च और प्याज डाल देंगे। हमने काट के रखे थे ना हरी मिर्च और प्याज, वो अच्छे से डाल देंगे।
उसके बाद हम यहाँ पे एक ग्रिटर ले लेंगे और एक चीज़ क्यूब लिया है। आप चाहे कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे चीज़ क्यूब लिया है और इसे हम ग्रिट करके डाल देंगे इसमें। अच्छे से चारों ओर फैला दीजिएगा। अब हम इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर डालेंगे। उसके बाद हम इसको एक साइड से पलट देंगे। देखिए, इसे पलट देना है। फिर हम इसको थोड़ा सा साइज़ कर लेते हैं। फिर इसको हम दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा सेक लेंगे। उसके बाद हम कुछ सेकंड के लिए इसे ढक देंगे। कुछ सेकंड बाद हम इसका ढक्कन निकालेंगे। फिर हम दूसरी साइड भी पलट देंगे इसको। अब दूसरी साइड भी थोड़ा सा सेक लेंगे। इसको भी थोड़ा ढक देंगे। कुछ सेकंड बाद निकालेंगे। देखिए, ये ऑलमोस्ट बनके तैयार है। फिर से हम थोड़ा सा दोनों साइड पलट के सेक लेंगे। देखिए, ऐसे ऐसे सेक लीजिएगा। फिर बस बनके ये तैयार है। देखिए, हो गया ना। अब चलते हैं प्लेटिंग के लिए। देखिए दोस्तों, अच्छा लग रहा है ना। अब मैं इसे काट के दिखाती हूँ। ये एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बन के तैयार है। इसे बच्चों को लंच बॉक्स में दीजिएगा, बच्चे खुश हो जाएंगे। देखिए, अंदर से भी अच्छा लग रहा है। अगर ये Recipe आप सबको पसंद आया तो ज़रूर बनाए घर पे और बच्चे बड़े सभी खाए। देखिए, अच्छा दिख रहा है ना। अगर मेरी ये Recipe आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिएगा। THANK YOU.